Businessman Raj Kundra pornographic content बनवाने और उसे ऐप के माध्यम से प्रसारित करवाने के मामले में गिरफ्तार हैं। राज एक्ट्रेस Shilpa Shetty के पति हैं और इस नाते 23 जुलाई को क्राइम ब्रांच की टीम ने शिल्पा से भी पूछताछ की। देर शाम Raj Kundra को लेकर टीम उनके और शिल्पा के घर पहुंची और करीब 6 घंटे तक दोनों को आमने सामने बैठाकर पूछताछ की गई। इंडिया टुडे की खबर के मुताबिक कुछ सवालों पर मुख्य तौर पर क्राइम ब्रांच का फोकस रहा, जैसे कि क्या शिल्पा को इस बात की जानकारी थी कि उनके पति पोर्नोग्राफिक कंटेंट के प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रहे हैं। Raj Kundra की कंपनी Viaan से शिल्पा ने 2020 में इस्तीफा क्यों दे दिया था? Raj Kundra की गिरफ्तारी के बाद उनके ऑफिस सर्वर से काफी डेटा डिलीट किया गया था, उसके संबंध में जानकारी, किसने डिलीट किया, डेटा में क्या था, वगैरह वगैरह। शिल्पा के बैंक अकाउंट्स की जानकारियां, इन पर शिल्पा के क्या जवाब रहे, इसकी जानकारियां भी धीरे धीरे सामने आ रही हैं। ANI के मुताबिक Shilpa Shetty ने क्राइम ब्रांच की टीम के सामने कहा, मुझे हॉटशॉट्स ऐप के असल कंटेंट के बारे में जानकारी नहीं थी, ना ही मेरा हॉटशॉट से कोई वास्ता है। ये ऐप लंदन में रहने वाले प्रदीप बख्शी का है, जो मेरे पति Raj Kundra के जीजा हैं। राज बेगुनाह है, वो पॉर्न नहीं बल्कि एरोटिक कंटेंट के प्रोडक्शन से जुड़े थे। पॉर्न और एरोटिक में अंतर होता है। इस बीच 23 जुलाई को Raj Kundra की पुलिस हिरासत की मियाद पूरी होने के बाद मुंबई पुलिस ने उन्हें दोबारा मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया। पुलिस ने कोर्ट से कहा कि वो आगे की जांच के लिए राज को एक हफ्ते और कस्टडी में रखना चाहती है। पुलिस ने यह भी बताया कि उन्हें संदेह है कि राज पोर्नोग्राफी से कमाए गए पैसों का इस्तेमाल दूसरी अवैध गतिविधियों में करते थे। इन दलीलों को सुनने के बाद कोर्ट ने Raj Kundra को 27 जुलाई तक के लिए दोबारा पुलिस कस्टडी में भेज दिया है। इंडिया टुडे को इस मामले में मर्करी इंटरनेशनल नाम की एक कंपनी के बारे में भी पता चला है। ये कंपनी क्रिकेट मैचों पर सट्टा लगाने का काम करती है। बताया गया है कि इस कंपनी के खाते से काफी रकम Raj Kundra के खाते में ट्रांसफर की गई है। अब पुलिस ये जांच कर रही है कि क्या पोर्नोग्राफी से कमाया गया पैसा Raj Kundra सट्टेबाजी में भी लगा रहे थे। रिपोर्टों के मुताबिक राज के यस बैंक अकाउंट और यूनाइटेड बैंक ऑफ अफ्रीका के बीच पैसों का कुछ लेन देन हुआ है। पुलिस को लगता है कि राज इन पैसों का इस्तेमाल सट्टेबाजी के लिए करते थे, इसलिए जांच टीम उनके दोनों अकाउंट्स और उससे हुए ट्रांजैक्शन की छानबीन करना चाहती है। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी अभिषेक ने। आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से देश में हालात कुछ ठीक नहीं है। आप लोग भी सुरक्षित रहिए, अपने घरों के अंदर रहिए। घर से बाहर सिर्फ तभी निकले जब कुछ ज़रूरी काम हो। जब भी आप अपने घर से बाहर निकले तो मास्क ज़रूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अगर आपने अब तक कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाई है तो वैक्सीन की डोज भी ज़रूर ले लें। आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। शुक्रिया।